नमस्कार प्रिय मित्रों, आप सभी का हमारे चैनल Beautiful World में हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि किसी व्यक्ति को सपने में शनिदेव की मूर्ति या तस्वीर के दर्शन होते हैं तो इस सपने का व्यक्ति के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। और यदि आप अपने किसी सपने का मतलब जानना चाहते हैं तो आप अपना सपना हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम वीडियो के माध्यम से आपको आपके सपने का मतलब बताने की कोशिश करेंगे। यदि कोई व्यक्ति सपने में शनिदेव की किसी ऐसी मूर्ति या तस्वीर के दर्शन करता है जिसमें शनिदेव आपको आशीर्वाद दे रहे हैं, शनिदेव प्रसन्न मुद्रा में हैं, तो यह सपना आपके लिए बहुत ही शुभ, बहुत ही कल्याणकारी सपना है। यह सपना इस बात का संकेत देता है कि अब आपके साथ न्याय होगा। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि शनिदेव न्याय के देवता हैं। वह अच्छा करने वालों को अच्छा फल देते हैं और बुरा करने वालों को उनके कर्मों के अनुसार दंड देते हैं। तो यदि कोई व्यक्ति सपने में शनिदेव के दर्शन करता है तो ऐसे व्यक्ति को शनिदेव न्याय देने वाले हैं, इस बात का यह सपना संकेत देता है। यदि उस व्यक्ति का कोई शत्रु है या उसका कोई बुरा चाहने वाला है तो उसको शनिदेव उसके कर्मों का दंड देंगे, इस बात को यह सपना बताता है। इसके अलावा यह सपना देखने वाले व्यक्ति को आने वाले समय में किसी शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। व्यक्ति चाहे कोई नौकरी करता हो या कोई रोजगार करता हो, व्यक्ति को उसके कामकाज में सफलता की प्राप्ति होगी, इस बात को भी यह सपना बताता है। इसके अलावा यदि कोई बीमार व्यक्ति यदि सपने में शनिदेव की मूर्ति या तस्वीर के दर्शन करता है तो उस व्यक्ति को आने वाले समय में स्वास्थ्य लाभ की प्राप्ति होती है। इस प्रकार सपने में शनिदेव के दर्शन करना व्यक्ति के कष्टों के दूर होने का संकेत देता है। उम्मीद है आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।